हे दोस्तों तो यहाँ पर गुरुचरण सिंह जो लापता हो गए हैं एक्टर तारक मेहता में सोढ़ी का रोल प्ले करते थे तो यहाँ पर कुछ दोस्तों नई अपडेट्स आई हैं। जी हाँ दोस्तों, जो पुलिस की तरफ से जो न्यूज़ आई है वो ये आई है। पहले तो दोस्तों इस बात को उनकी फैमिली ने नकार दिया था कि उनकी कुछ फाइनेंशियल कंडीशन सही नहीं चल रही, लेकिन दोस्तों अब यहाँ पर दोस्तों जो बातें निकल कर सामने आ रही हैं कि वो दो डिफरेंट फ़ोन यूज़ कर रहे थे, सत्ताईस डिफरेंट ईमेल यूज़ कर रहे थे और दस डिफरेंट बैंक अकाउंट यूज़ कर रहे थे, क्रेडिट कार्ड यूज़ कर रहे थे दस डिफरेंट। तो मतलब कि वो क्रेडिट कार्ड से जो है पे कर रहे थे हर जगह पर। ऐसे में दोस्तों ये बात सामने निकल कर आती है कि उनकी फाइनेंशियल कंडीशन कुछ सही नहीं थी। ऐसे में दोस्तों यहाँ पर पुलिस का एक और भी कहना है कि उन्होंने जानबूझकर ये अपनी न्यूज़ फैलाई है। तो गाइस क्या इस बात में सच्चाई हो सकती है? मुझे काफ़ी कम चांसेस लगते हैं, क्योंकि दोस्तों ऐसे अगर वो जानबूझकर ऐसे करेंगे तो उनकी फैमिली भी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएगी। तो मुझे नहीं लगता कि वो जानबूझकर उनको ऐसा करना चाहिए। हालांकि दोस्तों एक्टिंग लाइन में कोई कुछ भी कर सकता है पॉपुलैरिटी पाने के लिए, लेकिन दोस्तों मुझे नहीं लगता कि उन्होंने ऐसा कुछ किया होगा, बल्कि हो सकता है कि कुछ और ही प्रॉब्लम होगी। क्योंकि दोस्तों जिस फैमिली के लिए जो बंदा अपने इतने बड़े सीरियल को छोड़ सकता है, तारक मेहता का उल्टा चश्मा जैसे, वो आखिर उन्हीं पेरेंट्स को क्यों ही तंग करेगा ऐसा कुछ स्टंट करके। बाकी इसके चांसेस मेरे को काफ़ी कम लग रहे हैं। उसके अलावा दोस्तों एक न्यूज़ ये भी आ रही है कि जो पुलिस है वो तहकीकात करने के लिए तारक मेहता का उल्टा चश्मा के सेट पर भी पहुंची है। हालांकि उससे रिलेटेड कोई अपडेट निकल कर नहीं आई है, मतलब कि वहाँ से कुछ निकला हो। तो ऐसा लग रहा है कि तारक मेहता सेट से भी उनको कुछ इस बारे में न्यूज़ नहीं मिली होगी जिससे कि इस केस में कोई सुराग मिल सके। बाकी दोस्तों इसके बारे में आप क्या सोचते हो और इससे रिलेटेड दोस्तों कोई भी नई अपडेट आएगी तो डेफिनेटली मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।